एक समय की बात है किसी गाउं में एक साधू रहता था वह भगवान का बहुत बड़ा भक्त था और निरंतर एक पेड़ के नीचे बैठ कर तपस्या किया करता था उसका भगवान पर अटूट विश्वास था और गाउं वाले भी उसकी इज़त करते थे एक बार गाउं में ब रैठे भगवान का नाम जब रहे हैं तो उन्हें यह जगह छोड़ने की सलह दी पर साधू ने कहा तुम लोग अपनी जान बचाओ मुझे तो मेरा भगवान बचाएगा धीरे धीरे पानी का स्तर बढ़ता गया और पानी साधू के कमर तक आप पहुंचा इतने में वहां स से एक नाव गुजरी मलाह ने कहा हे साधू महाराज आप इस नाव पर सवार हो जाएए मैं आपको सुरक्षित स्थान तक पहुंचा दूगा नहीं मुझे तुम्हारी मदद की आवश्यक्ता नहीं है मुझे तो मेरा भगवान बचाएगा साधू ने उत्तर दिया नाव व पहुंचा बचाव दल ने एक रसी लटकाई और साधू को उसे जोर से पकड़ने का आगरह किया पर साधू फिर बोला मैं इसे नहीं पकड़ूंगा मुझे तो मेरा भगवान बचाएगा उनकी हट के आगे बचाव दल भी उन्हें लिए बगैर वहां से चला गया कुछ ही देर में पेड़ बाड की धारा में बह गया और साधू की मृत्य हो गए मरने के बाद साधू महाराज स्वर्ग पहुँचे और भगवान से बोले हे प्रभू मैंने तुम्हारी पूरी लगन के साथ आराधना की अपस्या की पर जब मैं पानी में डूप कर मर रहा था तब तुम मुझे बचाने नहीं आए ऐसा क्यों प्रभू भगवान बोले हे साधू महात्मा मैं तुम्हारी रक्षा करने एक नहीं बलकि तीन बार आया पहला ग्रामीनों के रूप में दूसरा नाव वाले के रूप में और तीसरा हेलीक्राप्टर बचाव दल के रूप में त तुम मेरे इन अवसरों को पहचान नहीं पाए वीडियो पसंद आई हो तो कृपिया मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करें